नमस्कार, मैं Geeta Dutt dot com website से पराग आप सभी का स्वागत करता हूँ। यह इंटरनेट की वेबसाइट सभी संगीत प्रेमियों के लिए बनी है। इस वेबसाइट का सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि Geeta जी, उनका संगीत और उनकी सुमधुर वाणी अधिक से अधिक संगीत प्रेमियों तक पहुंचाई जाए। बहुत कम लोग यह बात जानते हैं कि उन्होंने अपने संगीत सफ़र में 1500 से भी अधिक गीत गाए हैं। हिंदी फिल्मों के साथ साथ हिंदी में ही उन्होंने कई सुरीले गैर फिल्मी गीत भी गाए हैं। अपनी मातृभाषा बंगाली के साथ साथ गुजराती, मराठी, भोजपुरी इन भाषाओं में भी उन्होंने कई गीत गाए हैं। हमारी वेबसाइट पर हमने जहाँ तक हो सके यह कोशिश की है कि Geeta जी ने जितने भी संगीतकारों के साथ काम किया है उनके बारे में जानकारी प्रस्तुत करें। जैसे कि 40 के दशक के सुप्रसिद्ध संगीतकार पंकज मलिक साहब और खेमचंद प्रकाश साहब, उनसे लेकर 70 के दशक के कल्याण जी आनंद जी और कनु रॉय, इन संगीतकारों के साथ उन्होंने जो सुरीले गीत गाए हैं उनके बारे में हमारी वेबसाइट पर जानकारी मौजूद है। इसके साथ ही Geeta जी ने कई सुप्रसिद्ध गायकों गायकों के साथ सुरीले गीत गाए हैं, उनके बारे में भी हमने काफ़ी जानकारी दी है। इस समय हमारी वेबसाइट पर Geeta जी के गाए हुए लगभग 250 गाने संगीत प्रेमी सुन सकते हैं। साथ ही उनके गाए हुए 50 गाने आप देख भी सकते हैं। साथ में youtube.com website पर हमारे वेबसाइट का एक चैनल है जिसका नाम है Geeta Dutt dot com channel. इस चैनल पर आप 300 से भी अधिक वीडियो देख सकते हैं। हमारा यह प्रयास रहेगा कि Geeta जी का गाया हुआ हर एक गीत हमारी वेबसाइट पर संगीत प्रेमी सुन सके।
एक सेकंड एक सेकंड।
मैं इस वक्त अमेरिका के कैलिफोर्निया प्रांत से आपसे बात कर रहा हूँ। यह मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूँ क्योंकि इस वेबसाइट को बनाने में विश्व के हर कोने से संगीत प्रेमियों ने हमें योगदान दिया है। यूरोप के कई देश, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के भी संगीत प्रेमियों ने हमें सहायता दी है। हिंदुस्तान के उत्तर और पश्चिम ही नहीं बल्कि पूर्व और दक्षिण भाग से ही कब सैकड़ों की तादाद में संगीत प्रेमियों ने हमें अलग अलग प्रकार से मदद की है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस वेबसाइट के पीछे कोई भी व्यावसायिक हित नहीं है। इसका मतलब यह वेबसाइट बिल्कुल नॉन कमर्शियल है। हमारे साथी अनुपमा जी, गजेंद्र नंद, डॉक्टर महेश, सक्षम, सुबीर और वेंकट, हम सभी ने पूरी लगन के साथ इस वेबसाइट को संवारा है।
आंतरजाल या इंटरनेट जिसका प्रचलन इस समय अभी ज़्यादातर अंग्रेजी में ही है, यह बात आप सभी जानते हैं। इसीलिए अभी इस समय यह वेबसाइट केवल अंग्रेजी में उपलब्ध है। हमारा लक्ष्य है कि हर एक हिंदुस्तानी भाषा जिसमें Geeta जी ने अपनी आवाज़ प्रदान की है, उस हर भाषा में यह वेबसाइट बनाई जाए। इन सभी भाषाओं में सबसे पहले हिंदी भाषा में यह वेबसाइट बनाई जाएगी। इस बात पर हमारा काम शुरू हो चुका है। हमें आशा है कि Geeta जी का जन्मदिन जो 23 नवंबर को आता है, उस दिन हम हमारी वेबसाइट को हिंदी में प्रस्तुत करें। सभी दर्शकों से यह विनती है कि आप हमारी वेबसाइट ज़रूर देखें और अपने संगीत प्रेमी साथियों को भी इसके बारे में जानकारी दें। साइट देखने के बाद आपके विचार तथा सुझाव हम तक आप हमारी वेबसाइट के माध्यम से पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल पता है Geeta Dutt fans at Gmail dot com. यह ईमेल पता हमारी वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। बहुत बहुत धन्यवाद।